तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो swallowed Star के Next In Novel के एपिसोड नंबर 437 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने अभी तक पिछले एपिसोड में देखा कि लूफेंग को एमेथिस्ट नाम का एक सोल ट्रेजर मिल चुका था, जो कि उसको और भी ज़्यादा फ़ायदा करने वाला था। फिर हमें सीन चेंज कर दिखाया जाता लूफेंग को, जो कि फिर से अपनी गॉड कंट्री में आ चुका था ओरिजिनल यूनिवर्स को छोड़ने के बाद। और यहाँ पर लूफेंग डिसाइड करता है कि गोल्डन हॉर्न बीस्ट के पास स्टार टावर रहेगा, वहीं पे अर्थलिंग बॉडी के पास सी विंग्स, फोर्स आर्मर और आफ्टर इमेज रहेगी। लूफेंग आगे बढ़ता है कि ये सबसे बेस्ट अरेंजमेंट है। गोल्डन हॉर्न बीस्ट के पास अपनी सेकेंड आइडेंटिटी है जो कि ब्लड क्लाउड पैलेस लीडर की है, जो कि वो इसको यूज़ करके सबको मारेगा, जबकि उसकी ऑरा भी चेंज हो गई है तो आराम से इसको मार सकता है। वो माउंटेन सिटिंग गेस्ट की पावर को भी आराम से यूज़ कर सकता है। अब स्टार टावर लूफेंग के लिए उतना ज़्यादा नहीं था क्योंकि उसने आफ्टर इमेज की जगह ले ली होती है। अब लूफेंग यहाँ पे इन सब के बारे में सोचने लगता है। फिर हमें सीन चेंज कर वर्चुअल यूनिवर्स का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लूफेंग और क्वांगजो नाइट एक दूसरे के सामने बैठे हुए थे। क्वांगजो नाइट यहाँ पे थोड़ा सा ऑकवर्ड फील कर रहा था और वो कहता ब्लेड रिवर यहाँ पे तुम्हें कोई भी खाने और पीने की ज़रूरत प्रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम यहाँ पे मुझे मेरी ज़रूरत है तो यहाँ पे तुम मुझसे कह सकते हो, मैं सब कुछ करूँगा। यहाँ पे कांगजो नाइट इतना ज़्यादा भी स्टूपिड नहीं था। Lufeng already heavenly Aaron palace leader ancestor trainer star present devil knight को यहाँ पे राइवल कर गया था। यहाँ पे लूफेंग कहता है कि इंडीड मुझे तुमसे एक फेवर की ज़रूरत है। तो यहाँ पे कहता है कि ठीक है बताओ, मैं यहाँ पे कोई भी कुछ कर सकता हूँ। तो लूफेंग कहता है कि ठीक है तुम यहाँ पे ये बताओ मेरी मदद करो, मुझे स्काई फ्लावर नाइट डेमन वर्स की कोऑर्डिनेट की ज़रूरत है। अब यहाँ पे वो भी फिर से हो जाता है कंफ्यूज और कहता है उसे ढूंढना है, कोई बात नहीं है मैं अपनी कोशिश करूँगा। अब लूफेंग भी स्माइल करता है। यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट इशू होते हैं, किसी के भी इंफॉर्मेशन की बात होती है, वो यहाँ पे कांगजू नाइट को ही देता है, क्योंकि उसके पास एबिलिटी थी कि वो इंफॉर्मेशन को गेदर कर सकता है, क्योंकि उसके पास बहुत सारे दोस्त थे। कांगजू नाइट भी स्माइल करता है और कहता है कि स्काई फ्लावर नाइट भी अपने ओरिजिनल स्टार में होगा। एक्चुअली जितने भी टॉप टायर यूनिवर्स ओवरलॉर्ड है डेमन वर्स के, मुझे भी ओरिजिनल स्टार्स में एडवेंचर कर रहे हैं। मैंने सुना है कि ये original stars number zero two zero zero two में है और मोर देन एक हज़ार साल से वहीं पर है। यहाँ पे देखा जाए तो टॉप टायर यूनिवर्स ओवरलॉर्ड्स अकेले ही काम करते हैं। हम लूफेंग हम ही बढ़ता और कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया। अब यहाँ पे वो कहता है कोई दिक्कत नहीं है। कांगजो नाइट यहाँ पे जानता था कि जितना ज़्यादा वो लूफेंग के लिए फेवर करेगा उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पे सबको अभी पता चल गया होता है कि यहाँ पे गानो यूनिवर्स कंट्री मास्टर का जो डेथ था लूफेंग की वजह से हुआ था, क्योंकि लूफेंग का बेटी के वो टीचर थी। यहाँ पे कांगजो नाइट कहता है कि मैं बाकी के और इन्फॉर्मेशन कनेक्ट करता हूँ। यहाँ पे सीन चेंज को लूफेंग को दिखाया जाता है।
जहाँ पे वो भी सोचता है कि यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल होने वाला है एक सुप्रीम बीइंग को ट्रैक डाउन करने में, क्योंकि अगर वो छिपा रह गया तो उसको ढूंढना आसान नहीं होगा। लेकिन लू फेंग कहता है कि मुझे रेड बर्ड आइलैंड में ट्रेन करते रहना चाहिए। काम था और कॉन्फिडेंट था और रेड बर्ड आइलैंड पे आ जाता है। सीन चेंज कर रेड बर्ड आइलैंड का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे फिर से सभी लोग नोट बनाने लगते हैं कि लू फेंग फिर से वापस आ गया। तीन बीइंग्स स्टार स्काई में ट्विस्टर स्पेस में आ जाता है और यहाँ पे ब्रेथ टेकिंग बीइंग कहता है कि क्या हुआ ऑटोमेटन। तो यहाँ पे सिल्वर स्नेक कहता है कि क्या वर्चुअल रियल डेविल मास्टर ने उसको मार दिया। लेकिन यहाँ पे उन सबको यहाँ पे पता चल गया होता है कि यहाँ पे उसने नहीं मारा है। सबको पता चल जाता है कि वो फेल हो गए हैं। अब यहाँ पे वो फिर से प्लान बनाने लगते हैं कि यहाँ पे आखिर किसको मारा जाए, किसको भेजा जाए ताकि लू फेंग को मार दिया जाए। लेकिन यहाँ पे किसी के पास रास्ता नहीं था और फिर से वो लोग अपने टू ट्वेल्व को गंवाना नहीं चाहते थे। लेकिन वो फिर भी यहाँ पे कोई ना कोई रिस्क लेना चाहते हैं और जैसा कि वो डेविल था वो फिर से नहीं जाने वाला है, क्योंकि अगर वो फिर से गया तो वहाँ पे वो पूरे के पूरे एंचेस्टर और ह्यूमैनिटी को ही अपना दुश्मन बना लेगा, जिसके कारण वो नहीं करने वाला था। लेकिन हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे वो बात करने लगते हैं कि आखिर किसको भेजा जाए और वो वेट करने लगते हैं। लेकिन उनमें से तभी एक बंदा कहता है कि मैं कहता हूँ कि हम सबको सिटिंग माउंटेन गेस्ट से बात करनी चाहिए, वो अपने सोल में अटैक में प्रोफिशिएंट है और वो वर्चुअल रियल डेविल मास्टर से अच्छी जॉब करेंगे। यहाँ पे जितने भी रेसेस के होते हैं तीनों रेसेस, वो असल में माउंटेन सिटिंग गेस्ट को ही अपना टारगेट बना रहा था कि उससे ही यहाँ पे सुपारी दो लू फेंग को मारने के लिए। लेकिन उन सबको पता ही क्या था कि यहाँ पे असल में वो लू फेंग के ही मास्टर थे यहाँ पे। लेकिन वो सब इन सब के बारे में सोचने लगते हैं कि आखिर क्या करना चाहिए। वो कहते हैं हमें ट्राई करना चाहिए, लेकिन सिटिंग माउंटेन गेस्ट को अगर वो लोग करते हैं तो उनके भी डिमांड हाई थी। और यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे वेट करो, सिटिंग माउंटेन गेस्ट एम्प्रेस के बहुत ही करीब है, आप उससे बात कर सकते हो। और फिर हमें सीन चेंज कर रेड बाय आइलैंड का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे एक साल बीत चुका था वर्चुअल लेवल डेविल के अटैक करने के बाद ही यहाँ पे लू फेंग अपने fifth level of beast god part को भी कंप्लीट कर लिया था। सिक्स को यहाँ पे आगे बढ़ता है और वहाँ पे ऐसे ही आगे बढ़ने लगता है। वो आराम से एक pinnacle technique of universe master को क्रिएट करता है जिसका नाम था गोल्डन रिवर। लेकिन तभी वहाँ पे लू फेंग को एक ईमेल आता है जो कि किसी और से नहीं उसी बंदे से आता है जिसको कि लू फेंग ने इंफॉर्मेशन लाने के लिए भेजा था। उसे पता चल जाता है कि यहाँ पे उस बंदे ने वहाँ पे ब्लेड उस बंदे को उसने खोज लिया है स्काई वुल्फ नाइट को ही। यहाँ पे लू फेंग भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। हमें दिखाया जाता है वर्चुअल मास्टर आइलैंड का, जहाँ पे स्क्रीन आता है और स्काई फ्लावर नाइट की कोऑर्डिनेशन लू फेंग को मिल जाती है कि वो असल में original star zero two nine three three के अंदर मौजूद है। लू फेंग इस टाइम कहता है कि इस टाइम मैं उसे जाने नहीं दूंगा, मैं उसको पकड़ कर मारूंगा। लू फेंग कहता है कि ये मेरी बैटल ऑफ फेम होने वाली है। यहाँ पे हमें सीन चेंज का लूफेंग को दिखाया जाता है जो कि original star number zero three nine two three में आ चुका होता है। उसका डेस्टिनेशन वही zero two nine three three में होता है। इसके बाद वो आगे बढ़ने लगता है। अब लूफिंग यहाँ पे अपनी फ्लेमिंग बॉडी को ले आता है। वो अपने मोसा बॉडी में ट्रांसफॉर्म होकर अपने टेक्निक को यूज़ करते हुए आगे बढ़ रहा होता है। उसकी स्पीड बहुत फास्ट होती है। लूफिंग को एक दिन लग जाता है वहाँ पे आगे जाते जाते और जो कोऑर्डिनेट उसे मिले हुए होते हैं वहाँ पे वो पहुँच जाता है। तीन दिन तक लाता है, वहाँ चेंज करता है और एक जगह पे आ जाता है। वहाँ पे भी आधे घंटे बाद वहाँ पे देखता है, लेकिन फिर भी लूफिंग को वहाँ पर कुछ नहीं मिलता और कहता है कि मैंने पूरे की पूरे इंटायर डोमेन को सर्च कर लिया, लेकिन यहाँ पे मुझे कुछ नहीं मिला। लूफिंग फिर से तलाश जारी रखता है। इन तीन दिनों में लूफिंग को स्काई फ्लावर नाइट की एक भी जगह पर नहीं मिली हुई थी, लेकिन लूफिंग कहता है कि यहाँ पे जरूर वो होंगे। यहाँ पे लूफिंग उसको खोज रहा था, लेकिन तभी वहाँ पे लूफिंग को एक स्ट्रॉन्ग ऑरा महसूस होती है जो कि एक ट्रू ट्रेजर की होती है। और पॉसिबिलिटी ये थी कि जो ऑरा निकल रही थी वो असल में सीनियर ट्रू ट्रेजर की होगी। और लूफिंग कहता है कि मैं तो यहाँ पे स्काई फ्लावर नाइट को ढूंढने के लिए आया था, लेकिन मैं लेकिन मेरा किस्मत तो देखो, मेरे एक ट्रू ट्रेजर के बर्थ से मिल गया हूँ। लूपेंग हंसता और आगे बढ़ता और कहता है जबकि ये ट्रू ट्रेजर का बर्थ हो रहा है और मैंने सेंस कर लिया तो स्काई फ्लावर नाइट और बाकी सबके बंदे भी इसको जरूर सेंस किए होंगे। वो उसी तरफ आ जाता है। मैं सीन चेंज कर बाकी के बंदों को भी दिखाया जाता है जिन्हें भी इस ट्रेजर के बारे में पता चल जाता है। अब यहाँ पे कई सारे बंदों को पता होता है जिसके बारे में मैं डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि सभी तो आ रहे हैं इसे ट्रू ट्रेजर की तरफ। और अब फिर हमें यहाँ पे दिखाया जाता है कि लूफेंग ऑलरेडी वहाँ पे आ चुका था, लेकिन दिखाया जाता है कि वहाँ पे पहले से ही फाइट होने लगी थी। यहाँ पे लूफेंग अपने रिमोट ओशन के कॉन्शियसनेस को वर्चुअल यूनिवर्स से कनेक्ट कर लेता है और फिर से वहाँ पे लोकेशन मिल जाती है। लूफेंग वहाँ जाता है तो सच में वहाँ पे वो स्काई फ्लावर नाइट होता है और वो अभी एक बैटल को फाइट कर रहा होता है। लूफेंग दूर से ही उसको एब्जॉर्ब करने लगता है, उस सारी चीज़ों को देख रहा था। लूफेंग क्या आता है स्काई फ्लावर नाइट बड़े ही स्ट्रॉन्ग है, लेकिन लाइफ जीन में देखा जाए तो वो भी सिर्फ टू थाउजेंड में और लूफेंग कहाँ टेन थाउजेंड में ही। लूफेंग उससे बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और यहाँ पे लूफेंग आराम से देख रहा होता है उन सब में। अब वहाँ पे एक टॉप टायर यूनिवर्स ओवरलॉर्ड और टू यूनिवर्स ओवरलॉर्ड से जो कि पहले से ही आ चुके थे और वहाँ पे फाइट हो रहा होता है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि लूफेंग आराम से साइलेंस में उन सबको देख रहा था और समवन वहाँ पे होता है जो कहता है आखिर वहाँ कौन है। वहाँ पे दिखाया जाता है कि कई सारे यूनिवर्स ओवरलॉर्ड इस अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे थे कि कब वहाँ पे ट्रेजर निकलेगा, कौन वहाँ पे फाइट करेगा। यहाँ पे स्काई फ्लावर नाइट और थाउजेंड शैडो और जियो वे होड में लड़ाई हो रही थी, टू वर्सेस वन की फाइट हो रही थी। अब यहाँ पे बैटल को मैं डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पे बैटल बकवास है, ये तो साइड कैरेक्टर का बैटल है। अब यहाँ पे तीनों फाइट कर रहे होते, टाइम पास होने लगता है, ऑलमोस्ट ट्रू ट्रेजर के बॉर्न होने का समय हो चुका था। सबकी नज़र उस तरफ चली जाती है। दिखाया जाता है कि उनमें से दो बंदा था वो स्काई स्काई नाइट को वहाँ पे उलझाने की कोशिश करता है। वहीं पे थाउजेंड शैडो नाइट यहाँ पे उसको लेने जाता है, लेकिन तभी दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक और बंदा आ जाता है जो कोई और नहीं लूफेंग होता है। लूफेंग भी उस तरफ जाने लगता है। स्काई फ्लावर नाइट जी हो होडली और थाउजेंड वहाँ पे होते ही होते, लेकिन वहाँ पे तभी उनकी नज़र एक और पे चली जाती है जो कोई और नहीं अपना लूफेंग होता है। और सभी लूफेंग को देखने लगते हैं और सभी देखते हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तुम उसको नहीं ले सकते। स्काई वुल्फ या फ्लावर नाइट बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, उधर जाने लगता है, लेकिन लूफेंग अपने आप को डुप्लीकेट कर लेता है, ट्रांसफॉर्म करता है मोसा बॉडी में और वहाँ पे अपने वर्ल्ड रिंग को ब्लॉक करता है। वहाँ पे एकदम से एकदम से स्पीड कर लेता है क्योंकि मोसा क्लासमैन की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। आगे बढ़ता है और दिखाया जाता है कि लूफेंग एक ही झटके में उस ट्रेजर के पास चला जाता है। जितने भी लोग होते हैं वो साइलेंस हो जाते हैं। वहाँ पे कई सारे नाइट्स भी आए हुए होते हैं, जिनमें से थर्टी यूनिवर्स नाइट जो कि दूर से ही देख रहे होते हैं, वहाँ पे वो उस सबको देख रहे थे। उन्हें नहीं लगा था कि ये डोमेन ट्रेजर्स इतनी आसानी से उन सबके हाथों में आ जाएगी। दिखाया जाता है कि वो ट्रू ट्रेजर असल में डोमेन टाइप होती है जो नाइन टाइगर रिवर होती है। अब यहाँ पे दिखाया जाता है लूफेंग भी आ चुका होता है उस ट्रेजर को लेने के लिए। अब जितने भी यूनिवर्स नाइट्स होते हैं सभी शौक हो जाते हैं लूफेंग को देखकर, क्योंकि वहाँ पे लूफेंग की जो डर थी वो चारों तरफ फैली हुई थी और जितने भी बंदे होते हैं वो सभी डर जाते हैं कि क्या ये तो लूफेंग है। स्काई फ्लावर नाइट जियो हॉर्डेड थाउजेंड सभी उसके हैरान हो जाते हैं। वो लूफेंग को नहीं जानते थे कि लूफेंग भी यहाँ पे आ जाएगा और अपनी लास्ट मौके में ही एडवांटेज उठा पाएगा। लूफेंग कहता है तुम सबने बहुत मेहनत से फाइट की, लेकिन माफ़ करना ये ट्रेजर्स अंत में मेरा ही होगा। अब लूफेंग अपने आराम से खड़ा होता है और दिखाया जाता है जितने भी ग्रेट बींग्स होते हैं दूसरे रेसेस के सब लोग भागना स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ तक कि थाउजेंड शैडो नाइट जावी हॉडे भी वो भी पैनिक करके वहाँ से भागने लगते हैं, क्योंकि लूफेंग बहुत ज़्यादा फेमस था। उसने कई सारे टॉप टायर यूनिवर्स ओवरलॉर्ड्स को भी एक बार मारा होता है और यहाँ पे लूफेंग की फेम इतनी थी कि वहाँ पे नाइट्स का तो बचना ही था, वहाँ बचना नामुमकिन था, इसलिए वो लोग पहले ही भाग जाते हैं। अब जितने भी तो वो भाग जाते हैं, लेकिन वहाँ पे सिर्फ एक ही बंदा होता है जो कि स्काई फ्लावर नाइट होता है और वो कहता है ह्यूमन लूफेंग तुम्हारी इतनी हिम्मत जो तुम ओरिजिनल स्टार में अपने आप को ला पाए। तो लूफेंग कहता है क्यों नहीं, मैं यहाँ पे क्यों नहीं आ सकता। इसके बाद वो वहाँ पे अपने पास रख लेता है। स्काई फ्लावर उसके तरफ आता है और कहता है कि पर है वो लोग तुमसे डरते होंगे लेकिन मैं नहीं, तुम तो मेरे लिए बस एक मजाक हो। अब इंडीड देखा जाए तो वो लूफेंग से डरने वाला नहीं था, क्योंकि वो भी एक स्पेशल लाइफ फ्रॉम 2000 टाइम से वो भी नहीं डरने वाला था। उसकी गॉली बॉडी लूफेंग से भी बड़ी दिख रही थी, जो कि उसके लिए एडवांटेज है। अब लूफेंग कहता है क्या तुम्हें क्या लगता है कि तुम मैं तुम्हारे लिए मजाक हूँ? और वो अपने ब्लैक ब्लेड घोस्ट ब्लेड को निकालता है, कहता है मैंने कई सारे यूनिवर्स ओवरलॉर्ड्स को भी पहले मारा है, लेकिन मैंने कभी भी ये टॉप टायर यूनिवर्स ओवरलॉर्ड को मारा नहीं है और मैं तुम पे ये ट्राई करने वाला। तो वो कहता है तुम उस पर ट्राई करने वाले हो, ये तो मजाक कर रहे हो ना। तो लूफेंग कहता है कि हाँ मैं तुम्हें मारना चाहता हूँ।
अब दोनों आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे स्काई बोलता है कि तुम मजाक कर रहे हो ना, यहाँ तक कि यूनिवर्स मास्टर भी मुझे नहीं मार सकते हैं, वो भी गारंटी नहीं रखते और तुम तो अकेले हो, तुम्हें क्या लगता है कि तुम मुझे मार दोगे? चलो मैं आज तुम्हें दिखाता हूँ कि आखिर एक टॉप टायर यूनिवर्स ओवरलॉर्ड की पावर क्या होती है। स्काई फ्लावर नाइट लूफेंग की तरफ बढ़ता है अपने गोली हैमर को लेकर लूफेंग को मारने के लिए। देखा जाए तो जितने भी यूनिवर्स नाइट्स है वो जब भी सभी दूर से ही देख रहे होते हैं, लेकिन वो पास भी आते जा रहे होते हैं। उन सबको इतनी लेजेंडरी बैटल कहाँ ही देखने को मिलेगी। लूफेंग भी स्माइल करना स्टॉप कर देता है, वो भी एक एक्चुअल फियर्सिस बीस्ट की तरह यूज़ होने लगता है और लूफेंग तीन स्टेप्स पीछे लेता है। वहीं पर फ्लावर नाइट आगे बढ़ता है, आगे बढ़ने लगता है। और यहाँ पे स्काई वुल्फ कहता है कि इसी कारण तो तुम यहाँ पे एक यूनिवर्स ओवरलोड को मार पा रहे थे, तुम जरूर एक बहुत ही पावरफुल हो गए, लेकिन मेरे सामने कुछ नहीं, तुम मुझे सप्रेस नहीं कर सकते हो। अब लूफेंग यहाँ पे उस पर अटैक करता है। स्काई वुल्फ को भी उसकी पावर के बारे में थोड़ा सा अंदाज़ा लग गया था कि कैसे वो यूनिवर्स ओवरलोड को मार पाया था, लेकिन यहाँ पे लूफेंग को कमज़ोर समझ रहा था क्योंकि लूफेंग ने तो अभी तक अपने फुल पावर को रिलीज नहीं किया था। वो कहता है रियली तुम्हें ऐसा लगता है? अब वो अपने ब्लड गोल्ड प्लेस को अपने हाथों में रखता है और उस पर अटैक करता है, जो कि एक लेवल माउंटेन की टेक्निक होती है यूनिवर्स ओवरलॉर्ड में, जो कि बहुत ही पावरफुल होती है। स्काई वो फ्लावर कहता है कि चलो मैं देखता हूँ कि आखिर तुम्हारी गॉडली बॉडी कितनी लास्ट करती है। दोनों में फाइट होने लगती है। अब जितनी भी यूनिवर्स नाइट्स थे सभी इस फाइट को देख रहे थे। जो हॉ वॉर्ड भी उसको देख रहा था और क्या था टॉप टायर यूनिवर्स ओवरलॉर्ड इतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, लेकिन देखा जाए तो अभी लूफेंग उन सब में से एडवांटेज में है। और यहाँ पे अगर ऐसा ही फाइट होता है तो यहाँ पे लूफेंग एक्चुअली अब इससे आगे वो बोल पाते हैं, लेकिन तभी दिखाया जाता है सभी के सभी डेज हो जाते हैं, जितने भी थर्टीन यूनिवर्स नाइट्स थे तभी चुप हो जाते हैं। वहाँ पे गॉडली हैमर स्काई वहाँ पे फैलने लगता है, वहाँ पे अटैक से एनर्जी वेव निकलने लगती है और यहाँ पे दिखाया जाता है कि वहाँ पे स्काई फ्लावर नाइट होता है, उसकी हमिंग साउंड होने लगती है। हमें दिखाया जाता है स्काई फ्लावर नाइट को, जो कि यहाँ पे शौक और डर में होता है, कहता है कैसे आखिर कैसे हो सकता है। और दिखाया जाता है कि असल में उसकी इलेवन परसेंट एक ही झटके में ख़त्म हो जाती है। उसे विश्वास नहीं होता कि आज की उसकी इलेवन परसेंट बॉडी कैसे ख़त्म हो सकती है और वो आखिर वो कैसे वो सोचने लगता है कि क्या लूफेंग एक यूनिवर्स मास्टर बन चुका है, क्या क्या वो ऑलरेडी यूनिवर्स मास्टर बन चुका है। देखा जाए तो स्काई वुल्फ फ्लावर को मारने के लिए एक यूनिवर्स मास्टर तक को अपनी फुल पावर लगानी पड़ती है और यहाँ पे लूफेंग ने इलेवन परसेंट एक ही झटके में डाउन कर दिए। ये तो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, उसे विश्वास नहीं होता है। अब उसकी गॉडली बॉडी ऑलरेडी सिक्सटी थाउजेंड माइल्स लंबी हो गई थी और ये इलेवन परसेंट गॉडली बॉडी ये तो यूनिवर्स मास्टर भी अचीव नहीं कर सकते हैं उसको एक ही अटैक में।
और फिर लूफेंग को दिखाया जाता है जहाँ पे वो उस पर अटैक कर रहा था, लेकिन यहाँ पे लूफेंग की जो पावर थी वो और ज़्यादा बढ़ गई थी। और यहाँ पे दिखाया जाता है स्काई यूनिवर्स नाइन जो कि लूफेंग, जो कि स्काई फ्लावर और लूफेंग की फाइट को देख रहे थे, सभी देखकर हैरान हो गए थे और सबको विश्वास नहीं हो रहा था कि एक ही अटैक में स्काई फ्लावर की ten percent top tier universe overlord body यहाँ पे खत्म हो गई। किसी को विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिर ये कैसे हो सकता है। लूफेंग ने अपनी ultimate technique universe master level की यूज़ की थी, एक ही स्ट्राइक में उसने 11% को घटा दिया था। और यहाँ पे दिखाया जाता कि वो पूरी तरह से डर में था। और यहाँ पे स्काई फ्लावर नाइट कहता है कि मैं तो लूफेंग के द्वारा ऑलमोस्ट यहाँ पे किल ही कर दिया गया था, लेकिन वो कहता है स्कीमिंग, ये बहुत ही स्कीमिंग है। यहाँ पे वो इतना ज़्यादा फास्ट था कि मेरे पास डॉज करने के लिए भी टाइम था। यहाँ पे उसकी पावर बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस थी, उसने बहुत ज़्यादा पावरफुल और लू से विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिर ये कैसे हो सकता है। अब हालांकि उसके पास एक टॉप टायर का बहुत ही एक टॉप टायर का ट्रू आर्मर था जिसके कारण वो बच गया था। अगर वो ट्रेजर नहीं होता तो वो एक ही झटके में लू फेंग के हाथों मारा जाता। यहाँ पे उसने 202 ट्रेजर पॉइंट्स को यहाँ पे एक्सचेंज करके लिया होता है। वो कहता है मैंने राइट चॉइस किया कि मैंने आर्मर को ले लिया, नहीं तो यहाँ पे मैं मारा जाता। अब लू फेंग उन्हीं के सामने खड़ा था और यहाँ अब यहाँ पे लू फेंग वहीं पे शांति से खड़ा था, लेकिन तभी वहाँ पे एक आवाज़ कहती है हंसते हुए कि लू फेंग मैं एडमायर करता हूँ कि तुम एक एब्सोल्यूट जीनियस हो, billions of races was universe में, लेकिन तुम उसके क्रीम टॉप पे आते हो। इतने शॉर्ट पीरियड में तुम एक universe top tier universe overlord तक को हराने की काबिलियत रखते हो। ये लगता है कि मुझे नहीं लगता है कि ये तुम्हारा सिर्फ लक है। लू फेंग भी कहता है क्या तुम्हें लगता है कि मैं लक हूँ? तो स्काई नाइट भी कहता है, वो कहता है फ्यूरियस बहुत ज़्यादा, तुम्हें क्या लगता है कि तुम कुछ भी कर सकते हो? मेरे पास फ्लाइंग पैलेस टाइप ट्रेजर से ये तुम्हारे स्ट्राइक से भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है। यहाँ पे उसने खुद को बचाने के लिए फ्लाइंग पैलेस को निकाल लिया होता है, लेकिन लू फेंग जानता था कि ये उसकी बैटल ऑफ फेम है, मतलब यहाँ पे फेमस होने की बारी है। लू फेंग उसको मारे या फिर ना मारे, अंत में जाके उसकी ये जो फेम की होने वाली कि उसने एक ही अटैक में एक टॉप टायर यूनिवर्स ओवरलॉर्ड्स की 11% बॉडी को खत्म कर दिया है। ये यूनिवर्स में जरूर फैल जाएगी, इसके कारण सबको लगेगा, सबके मन में डाउट आ जाएगा कि क्या लू फेंग सच में एक यूनिवर्स मास्टर बन पाया या फिर नहीं। अब यहाँ पे लू फेंग का ओरिजिनली प्लान था कि सबको ये यकीन दिलाना कि वो एक यूनिवर्स मास्टर बन चुका है। अगर ऐसा सबको यकीन हो गया तो यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर भी लू फेंग को मारने से पहले कतराएंगे, कोई भी ऐसा नहीं करेगा। इसी कारण लू फेंग ने इसको नाम दिया था बैटल ऑफ फेम। और अब फिर हमें यहाँ पे ऐसे ही कई सारी चीज़ों को दिखाया जाता है जो कि ऐसी ही फिर से बकवास होने लगती है, जो कि बाकी सारी चीज़ों की फालतू बकवास फाइट से अलग बताई जाती है, जिसको मैं स्किप करता हूँ। यहाँ पे हम दिखाया जाता है लू फेंग वहाँ से निकलने की कोशिश कर रहा होता है, क्योंकि लू फेंग जान गया था कि ये बैटल ऑफ फेम है, यहाँ पे उसको मारने की ज़रूरत नहीं है, न्यूज़ को फैलाना है बस वही है। और यहाँ पे फाइट होता है तो बहुत ही लंबा आ जाता है और दूसरे रेसेस के बंदे भी यहाँ पे आ जाते हैं, जिसकी वजह से लूफेंग निकलने लगता है। जिससे देख के स्काई फ्लावर कहता है भागने की कोशिश करो, लेकिन यहाँ पे लूफेंग निकल जाता है और लूफेंग कहता है एक्चुअली उसके पास फ्लाइंग पैलेस टाइप टू टू से लगता है कि स्काई फ्लावर नाइट ने सच ही कहा था कि वो यहाँ पे उसको नहीं मार पाएगा। फोर्स यहाँ पे उसको अपने मास्टर से मिला होगा, लेकिन आखिर कर क्या सकता है। अब यहाँ पे लूफेंग उसको पीछे देख रहा होता है, उसका कहता है कि स्काई फ्लावर नाइट क्या तुम सच में लगता है कि तुम मेरे पीछे रहोगे? तो यहाँ पे वो कहता है कि हाँ, यहाँ पे तुम मेरे आंखों से भाग नहीं सकते। अब लूफेंग वहाँ से निकल रहा था, लेकिन वो उसका पीछा कर नहीं रहा होता, लेकिन लूफेंग यहाँ पे आगे बढ़ रहा होता है और कहता है तुम्हें क्या लगता है कि मुझे तुमसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे हमें सीन चेंज कर demon clan demon ancestor secret region का सीन दिखाया जाता है, जैसे कि ऑटमन वेस्ट सबके अलग अलग ऐसे पैलेस होते हैं। और हमें वहाँ के वर्चुअल स्पेस डेमन क्लैन को दिखाया जाता है, जहाँ पे टीचर जो कि स्काई नाइट होता है वो अपीयर होता है और कहता है कि यहाँ पे मैंने सुना है कि तुम्हारी फाइट यहाँ पे लूफेंग से हुई है और तुमने कहा कि क्या वो यूनिवर्स मास्टर बन गया है। तो स्काई फ्लावर कहता है हाँ। यहाँ पे दिखाया जाता है जितने भी जितने बंदे होते हैं सब लोग हैरान हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे वहाँ पे एट यूनिवर्स मास्टर बैठे हुए थे और वो कहते हैं नहीं ऐसा कभी नहीं हो सकता, वो ह्यूमन लूफेंग इतनी जल्दी एक यूनिवर्स मास्टर नहीं बन सकता है, इम्पॉसिबल है। स्काई फ्लावर कहता है यही सच है, मैंने उससे खुद देखा और मैंने उसकी पावर को भी टेस्ट किया है। अगर मेरे पास फ्लाइंग पैलेस टाइप टू ट्वेल्व नहीं होता तो हो सकता है कि मैं एक ही झटके में मारा जाता। तो ये देखकर वो सभी हैरान हो जाते हैं, कहते हैं नामुमकिन, तुम्हें मार पाना ये जरूर उसके पास एक यूनिवर्स मास्टर की पावर होनी चाहिए, लेकिन आके उसको कल्टीवेट किए कितना ही लंबा अरसा हुआ, ये इम्पॉसिबल है, वो यूनिवर्स मास्टर कभी भी नहीं बन सकता है। सबको हैरानी हो रही थी, किसी को विश्वास नहीं हो रहा था, लेकिन उन्हें ये मानना पड़ रहा था और सभी लोग साइलेंस हो जाते हैं कि आखिर ये कैसे हो सकता है। यहाँ पे सिमुलेशन जो कि रिकॉर्ड होती हुई थी उन सबको वो सारे यूनिवर्स मास्टर देखते हैं, सारे लोग चुप हो जाते हैं। सबको पता था कि स्काई फ्लावर नाइट का टेन परसेंट बॉडी एक ही झटके में खत्म हो गया था, तब कि उसके पास एक टॉप टाइट रेस था। ऐसा सिर्फ कोई यूनिवर्स मास्टर ही कर सकता है, लेकिन ये कैसे हो सकता है, यहाँ पे किसी को विश्वास नहीं हो रहा था। लेकिन तभी उनमें से एक पूछता है कि आखिरकार तुमने उसको टाइम और स्पेस को कंट्रोल करते हुए देखा। टाइम और स्पेस एक यूनिवर्स मास्टर की एक सबसे खास बात होती है, जो कि यूनिवर्स मास्टर बनने के बाद कोई भी टाइम और स्पेस को कंट्रोल कर सकता था। लेकिन स्काई फ्लावर नाइट कहता नहीं, मैंने उसको नहीं देखा है। तो वो कहते हैं कि हो सकता है कि वो अपनी कोई पावरफुल टेक्निक या टैलेंट टेक्निक को यूज़ कर रहा है, वो अभी हो सकता है कि यूनिवर्स मास्टर बना ही नहीं हो, तुम्हें उस पर ध्यान रहना चाहिए, उसको ट्रैक करते रहो, यहाँ पे उसके हाथों से उसको निकलने मत देना। तो यहाँ पे इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट में और देखते हैं कि क्या होने वाला, क्या सबको यकीन हो जाएगा कि लूफेंग एक यूनिवर्स मास्टर बना या फिर नहीं। यहाँ पे देखा जाए तो लूफेंग यूनिवर्स मास्टर नहीं, यूनिवर्स मास्टर की पावर होल्ड करता है या फिर नहीं, इस पे ज़्यादा मैटर है, क्योंकि सब लोग जानते हैं लूफेंग अभी एक इरा से भी ज़्यादा कल्टीवेट नहीं किया, आखिरकार वो एक यूनिवर्स मास्टर कैसे बन सकता है, ये नामुमकिन है। तो गाइस इसी के साथ यही वीडियो भी खत्म होती है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।